भजन सहिता अध्याए 118 यहवा का धन्यवाद करो क्योंकि वह भला है और उसकी करुणा सदाकी है इस्रायल कहे कि उसकी करुणा सदाकी है हारुन का घराना कहे कि उसकी करुणा सदाकी है यहवा की डरवये कहे कि उसकी करुणा सदाकी है मैंने सकीती में परमश्वर को पुकारा परमश्वर ने मेरी सुनकर मुझे चवड़ स्थान में पहुचाया यहवा मेरी ओर है मैं न डरूंगा मनुष्य मेरा क्या कर सकता है य अपने बैरियों पर दुष्टिकर संतुष्ट हूंगा। यहवा की शरनलेनी मनुष्ट पर भरोसा रखने से उत्तम है। उन्होंने मुझे मदुमक्यों की नाई गेर लिया है। परंतु काटों की आग की नाई वे बुझ गये। यहवा के नाम से मैं निश्चे उन्ही नाश कर डालूँगा। तुने मुझे बड़ा धक्का दिया तो था कि मैं गिर पड़ू। परंतु यहवा ने मेरी सहायता दर्मेश्वर मेरा बल और भजन का विशे है। वह मेरा उद्धार ठेरा है। धर्मियों के तंबू में जैजेकार और उद्धार की ध्वनी हो रही है। यहवा के दहिने हाथ से पराक्रम का काम होता है। मेरी बड़ी ताड़ना तो की है परंतु मुझे मुर्त्यू के वश में नहीं रखिया। मेरे लिए धर्म के द्वार खोलो। मैं उनसे प्रवेश करके यह का धन्यवाद करूँगा। यहवा का द्वार यही है। इससे धर्मी प्रवेश करने पाएंगे। हे यहवा मैं त सिरा हो गया है। यह तो यहवा की ओर से हुआ है। यह हमारे दृष्टी में अद्भुत है। आज वह दिन है जो यहवा ने बनाया है। हम इसमें मगन और आनंदित हो। हे यहवा बिंति सुन उद्धार कर। हे यहवा बिंति सुन सफलता दे। धन्य है वह जो यहवा के ध्यूंत आफूर P, नूंत आफ़ सरी अधियर वि G dimasinam से आता है अ मने तुछको यहुआ के घर से आशिरवात दिया है यहुआ परमेश्वर है और उसने हमको दिया है यदने परश्यू वो बेदी के सिंहों की रशियों से बांधो हे यहवा, तु मेरा परमेशर है, मैं तेरा धन्यवाद करूँगा, तु मेरा परमेशर है, मैं तुझको सरा होंगा, यहवा का धन्यवाद करो, क्योंकि वह भला है और उसके करूना सदा बनी रहेगी.